Hey yo what is up, welcome back to another video of your YouTube channel Top Notch Vehicles. दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही ज्यादा अमेजिंग कार के बारे में। हम बात करेंगे किया फेसलिफ्ट मॉडल के HTK और HTK Plus variant के बारे में। हम बात करेंगे इसके इंटीरियर की, इसके फीचर्स की और साथ साथ इसके स्पेसिफिकेशंस की, जो कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग है और कार से क्यों ये बेहतर कार है मैं आपको आज इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिए। इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाला फेसलिफ्ट मॉडल ग्लोबल मार्केट में मिलने वाले मॉडल से थोड़ा अलग है, यानी इसमें कई छोटे छोटे चेंजेस देखने को आपको मिलेंगे। Seltos फेसलिफ्ट में HTK बेस वेरिएंट से ऊपर होगा, वहीं हर कई ट्रिम में आपको नए वेरिएंट मिलेंगे जैसे HTE, HTK, HTK plus, HTX, HTX plus, GTX और एक्स लाइन। HTK variant में कंपनी ने फ्रंट पार्किंग सेंसर और एक पूरी तरह से डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल जोड़ा है। ये दोनों फीचर्स पहले से इसमें नहीं थे। उम्मीद है कि HTK में रियर वॉशर और वाइपर भी जोड़ा जाएगा। कार में स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ साथ 8 इंच की इंफोटेनमेंट स्क्रीन पुराने मॉडल के जैसे ही है। रियर एसी वेंट के साथ इसका मैनुअल HVAC panel भी वैसा ही है। Kia Seltos facelift HTK Plus में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल भी मिलता है, ये पहले नहीं मिलता था। HVAC panel top trim के साथ आउटगोइंग Seltos पैक के समान है। सेंटर कंसोल में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट जैसे नए बदलाव देखने को मिलेंगे। इसके साथ cruise control, push button start, alloy wheel और ढेर सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। मैं आपको बताता हूँ Kia Seltos फेसलिफ्ट के फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे पैनोरामिक सनरूफ के बारे में। Kia Seltos फेसलिफ्ट में पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी, जस्ट बिकॉज अवेलेबल मॉडल में सिर्फ सिंगल पैन यूनिट मिलेगी। कई सारे फीचर्स पहले से होने के बाद भी पैनोरामिक सनरूफ एक ऐसा फीचर है जो मौजूदा मॉडल में नहीं था। सेकंड नंबर पर आता है level two ADAS. Kia Seltos facelift में लेवल टू एडास टेक्निक आपको मिल जाएगी, जो कि प्रेजेंट मॉडल में नहीं था। फीचर्स के मामले में ये Hyundai Verna के बराबर की होगी, जिसमें adaptive cruise control, lane keep assist, blind spot monitoring system और बहुत सारा कुछ मिलता है। थर्ड नंबर पर आता है एयरबैग्स। Kia Seltos फेसलिफ्ट में छह एयरबैग्स आपको मिल जाएंगे, जो मिड साइज SUV की सेफ्टी को बढ़ाएंगे। अब तक आपको Seltos में सिर्फ चार एयरबैग्स देखने को मिलते थे, जबकि रेंज टॉपिंग वेरिएंट में छह एयरबैग मिलते हैं। फोर्थ नंबर पर आता है नया 1.5 लीटर TGDI engine. इस SUV में 1.4 लीटर TGDI engine Seltos lineup से बंद कर दिया गया था, क्योंकि वो BS6 phase two norms को फॉलो करने में विफल रहा, जो कि 2023 में लगाया गया था। इसकी भरपाई के लिए कंपनी एक 1.5 लीटर TGDI unit लेकर आई है। Seltos फेसलिफ्ट 158 bhp और 253 Nm पीक टॉर्क जनरेट करने में सक्षम है। इसे 6 स्पीड IMT और 7 स्पीड DCT gearbox से जोड़ा जाएगा। फिफ्थ नंबर पर आता है हमारा new dual 10.25 inch display. Kia Seltos facelift के इंटीरियर में एक बड़ा बदलाव किया गया है, जिसमें नई ड्यूअल 10.25 इंच की स्क्रीन मिलेगी, जो इंफोटेनमेंट सिस्टम और ड्राइवर के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के रूप में काम करती है। नई स्क्रीन वैसी ही होगी जैसी हमें ब्रांड में फ्लैगशिप EV6 में मिलती है। दोस्तों अगर प्राइसिंग की बात करें Kia Seltos के, Kia Seltos की रेंज दस लाख नब्बे हजार रुपए से शुरू होकर इसके top model Seltos X line one point डीजल ऑटोमेटिक 20 लाख रुपए तक जाती है। तो आप देख सकते हैं मैंने सभी वेरिएंट्स के आगे उसके प्राइस लिखते हैं, आप आराम से देख सकते हैं कौन से वेरिएंट का क्या प्राइस इस टाइम पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों उम्मीद है जितने मैंने आपको इसके फीचर्स बताए हैं kia Seltos facelift HTK और HTK plus variant के बारे में, उम्मीद है आपको बहुत ज्यादा पसंद आए होंगे। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है और एक प्यारा सा कमेंट भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगर आपके कोई डाउट है तो आप वो भी मुझसे पूछ सकते हैं। दोस्तों मिलेंगे बहुत जल्द एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए शबा खैर।